हेलो दोस्तों, ये है yamaha की रेट्रो लुक वाली बाइक XSR 155 और इंडिया में ये बाइक कब तक लॉन्च होगी, कितना प्राइस होगा इसका, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को पूरा देखना ताकि आप इस बाइक के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना कर पाएँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले इसकी लुक्स की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसमें क्लासिक और रेट्रो लुक मिलती है। अगर इसके लाइटिंग सेटअप की बात करें तो इसमें राउंड शेप की एलईडी हेडलाइट मिलती है, एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं और जो इसकी टेल लाइट है ये भी राउंड शेप की एलईडी टेल लाइट मिलती है, जो कि इसकी लुक्स को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देती है। और इसकी सीट की बात करें तो काफ़ी कंफर्टेबल इसमें सिंगल सीट मिलती है, जो कि लॉन्ग राइड में भी आपको बिल्कुल थकान महसूस नहीं होने देगी। दोस्तों इसके टायर सेक्शन की बात करें तो फ्रंट में 100 बाई 80 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर, रियर में 140 बाई 70 का 17 इंच का ट्यूबलेस टायर इसमें मिलता है। और काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग भी इस बाइक में मिलती है। फ्रंट में 282 mm का डिस्क ब्रेक, रियर में 220 mm का डिस्क ब्रेक इसमें मिलता है। और सस्पेंशन की बात करें तो काफ़ी कंफर्टेबल इसमें सस्पेंशन मिलते हैं। फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन इस बाइक में आते हैं, जो कि इसकी राइडिंग क्वालिटी को और भी ज़्यादा कंफर्टेबल बना देते हैं। अब बात कर लेते हैं इंजन की। तो दोस्तों इस बाइक में 155 सीसी का single cylinder four stroke liquid cooled FI BS six engine मिलता है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 19.3 bhp की और टॉर्क जनरेट करता है 14.7 Nm का। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी इस बाइक में मिल जाती है। और दोस्तों जो इसका मीटर कंसोल है ये भी काफ़ी रेट्रो लुक में मिलता है और ये फुली डिजिटल मीटर कंसोल इसमें दिया गया है, जिसमें speedometer, tachometer, trip meter, odometer ये सारी इंफॉर्मेशन इसमें डिजिटल में मिलती है। और engine check light, low fuel indicator, ABS light जैसे मॉडर्न फीचर्स भी इसके मीटर कंसोल में मिलते हैं। और अगर प्राइस की बात करें तो इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख चालीस हजार रुपए से स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थी सारी अपडेट्स Yamaha XSR 155 के बारे में। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आपको बाइक्स के और कार के न्यू अपडेट्स मिलते रहें। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.